Hello everyone, welcome to Pinnacle. तो दोस्तों काफी अच्छी खबर है, खासकर उन लोगों के लिए जो लंबे समय से इंतजार कर रहे थे वैकेंसी का, खासकर वर्दी वाली वैकेंसी का। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे MPPOLICE की भर्ती के बारे में। तो दोस्तों बड़ा अपडेट आपको सामने देखने को मिल रहा है। नरोत्तम मिश्रा जी ने अभी हाल ही में चार हज़ार दो सौ उनहत्तर पदों के लिए फाइनल हस्ताक्षर कर दिए गए। जी हाँ दोस्तों, इसकी जो वैकेंसी आपको जल्द ही नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा और आपको इसकी तैयारी में लग जाना चाहिए। दोस्तों साथ ही हम बात करेंगे कि मध्य प्रदेश में जब इतनी बेरोजगारी है तो इतने कम पद क्यों निकाले गए, इस पर भी संपूर्ण डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। वो जो लोग हमसे नए जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो दोस्तों बात करें नरोत्तम मिश्रा जी की, तो सरकार ने बड़ा फैसला लेते हुए मध्य प्रदेश में चार हज़ार दो सौ उनहत्तर पदों के आरक्षण आरक्षक की भर्ती होगी, यह उन्होंने कहा है और इस पर पूरी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। गृह मंत्रालय को इसके आदेश दे चुके हैं। तो दोस्तों जो MPPOLICE की वैकेंसी की हम रिक्वायरमेंट रख रहे थे कि पंद्रह हजार से ऊपर वैकेंसी आना चाहिए, लेकिन यहां पर नरोत्तम मिश्रा जी ने चार हज़ार दो सौ उनहत्तर पदों के लिए फाइनल हस्ताक्षर कर दिए गए हैं। दोस्तों अब ये इतनी कम वैकेंसी क्यों है, इस पर बात करें तो मध्य प्रदेश में काफ़ी लंबे समय से जो व्यवस्था है वो बिगड़ी पड़ी है, क्योंकि चुनाव हुए, चुनाव के बाद में सरकार आई, सरकार के बाद में फिर सरकार का गठन हुआ। तो दोस्तों इसके चलते मध्य प्रदेश का जो बजट है या जो सरकारी खजाना है वो काफ़ी कम है। दोस्तों मध्य प्रदेश काफ़ी हद तक कर्जे में चल रहा है, तो इसी के चलते हुए मध्य प्रदेश में कोई भी नई वैकेंसी देने की अभी हालत नहीं है। इसी पर इन्होंने बड़ा फैसला लेते हुए मध्य प्रदेश में चार हज़ार दो सौ उनहत्तर पदों की जो आरक्षक की भर्ती लंबे समय से पेंडिंग पड़ी थी, लगभग लगभग दो हज़ार सत्रह से आपको एमपी में कोई भी वैकेंसी देखने को नहीं मिली है। तो दोस्तों भले ही कम वैकेंसी आई हो, लेकिन एक राहत भरी खबर आपको देखने को मिल रही है। तो दोस्तों मध्य प्रदेश सरकार द्वारा कहा गया कि मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने मध्य प्रदेश के युवाओं को बड़ी सौगात दी है। पुलिस मुख्यालय में समीक्षा बैठक के दौरान शुक्रवार को नरोत्तम मिश्रा ने बयालीस चार हजार दो सौ उनहत्तर आरक्षकों की भर्ती की प्रक्रिया प्रारंभ करने के निर्देश दिए हैं। मिश्रा ने समीक्षा के दौरान गृह मंत्रालय से तत्काल फाइल बुलाकर इस पर हस्ताक्षर किए। जल्द ही यह प्रक्रिया शुरू की जाएगी। मध्य प्रदेश में तीन वर्ष से कोई भी तीन साल के बाद यह मौका आ रहा है जब आरक्षण की भर्ती, आरक्षक की भर्ती का रास्ता खुला है। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी खबर है। तो खासकर उन लोगों के लिए यह भर्ती है जो लास्ट अटेम्प्ट करना चाहते थे, वो लास्ट अटेम्प्ट के लिए बैठे हैं। दोस्तों अगर यहाँ पर एज लिमिट की बात करूं तो इस पर सस्पेंस बना हुआ है। अभी कोई भी ऐसी खबर निकलकर नहीं आ रही है कि क्या मध्य प्रदेश में जो लास्ट अटेम्प्ट करने के लिए बैठे थे या वैसे दो हज़ार सत्रह से कोई वैकेंसी नहीं निकली है तो उनकी एज काफ़ी बढ़ चुकी है, क्योंकि मध्य प्रदेश में जो एज मांगी जाती है उससे वह ओवर ऊपर निकल चुके हैं। तो इसके लिए मध्य प्रदेश सरकार क्या फैसला लेगी इस पर सस्पेंस बना हुआ है। जैसे ही जो भी अपडेट हमें मिलता है आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तो वीडियो को लाइक करें और नया अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।